तो आज से ठीक पांच मैंने पहले मैंने लिया था रियलमी का डीजो वॉच आर सीरीज जिसकी मेरे को प्राइस पड़ी थी पूरे 3800 रुपए मतलब 4000 के आसपास समझ सकते हो आप लोग और उस वाली वॉच की अभी प्राइस वही आसपास में चल रही है तो क्या हुआ कि उ मैंने चलते हैं यहा पर सर्फी सेंटर में हम गए तो हमां पर हमारी उससे कहा गया कि आपकी बॉसक्ट करना पड़े गा क्युक्त यह इसंका कुछ वालवार नहीं आताई सब्सक्राइब कि और यह तो आपको साथ दिन लगेगी इसे बदलने में अगर हम बात करें लगना चाहिए तो नहीं कभी-कभी ज्यादा भी टाइम ले लेती है दो मेहने तीन मैंने भी बहुत जादा होते हैं तो भी आपको ड्रॉपशनर लिए जाने के बाद मेरी एक मैने के पाद तो वह आपको ड्रॉपशित नमबर मिल गए आज से चार मेने पहले पहले पिछे बद्धना कुछ खास पता नहीं चल दा था उसमें कि मेरी वॉच कहां पर नहीं है वो जस्ट मेरे को नंबर दिया गया मुझे नहीं पता किस कारण से इस कारण से हो सकता है कि मैं एक अधे वॉच कहा रही मेरे वॉच कहा है तो नहीं का आपकी वॉच अभी मुझे नहीं पता आएगी हम आपको इन्फॉर्म करतेंगे ठीक है फिर अगले सब्सक्राइब फिर यहीं सेम बात पिर तीस्रे मैंने से उन्दों ने थोड़ा सा फॉन उठाना बंद कर दिया डिले क करते हैं वह उठाने में मतलब ऐत अचैनल करते हैं कभी कभी नहीं मतलब टयें दो उसमें और किया कर सकते लेंगे ठीक है आच आच भाई तो में कुछ नहीं क्या एक्सपेक्ट भाई आपसे आप क्या कर रहे हो अपने वाच के साथ आपकी वाच कहा है मैंने पूरे भाई मैंने देखा ग्यान थेरीवी की वीडियो उसमें वह बंदा 500 रुपे के लिए लट रहा था एक बंदेश है मतलब कि भाई मेरी 500 रुपे घड़ चुकी है अब मैं क्या करू जो कि फैक्ट है बट यहां मेरी पूरी पूरी तीन 4000 पर पाच चली गई है और यहां पे बं लो भाई समोसे बेचो रोड पे रियल में की समोसे खाऊंगा मैं रोज जाके पचास रुपया पीस बेचना चलो चलो मिस्टोरी प्याद है उसके बाद क्या हुआ कि पूरे पांच मैने अभी हो जुगे है और वाच का कोई अता पता नहीं है लाइक मैं उसे अगर फॉन क करूं तो वह बंदा वहीं बुलेगा भाया जब आएगी मैं आपको इंफर्म कर दूंगा कव आएगी नहीं पता हमें अगर आपको नहीं पता है कि हमारी वोच कहां है पीछली पांच मैने से मतलब भाई पांच मैने में कितने सारे वाच बन सकते हैं फैक्टरी के अंदर एक वाच नहीं दे सकते हैं यह लोग वाच आर वो भी इस टैम पर उसकी सबसे अच्छी वाच मोले डिस्प्ले के साथ आती थी और मैंने उसी पर्चस के आंड वहीं चल बसी मीवे पे शिप्ट हो गया हूं आप भी हो जाओ मुझे समझ नहीं आता भाई मैं क्या बूलू मेरे एक सब्सक्राइबर है उनके साथ भी सेम इसू हुआ है और उन्होंने मुझे बताया कि भाई आप इसके ओपर वीडियो बनाऊ सो आपके सामने यह वीडियो है थोड़ा सा लेट लग गया वीडियो बनाने में क्योंकि मैं बहुत ज्यादा इसके ओपर सोच रहा था क क्या बूलों मैं उनको कुछ से कुछ भी बोल नहीं सकता क्योंकि बाई उनकी इसमें कोई गलती नहीं पता ही नहीं हमारा की वॉच का बार सर्वे सेंटर गें अंदर यहां पर एक यहां पर एक इसू है कि आप एंट के बात कर रहे हो आप लोगों को ऐसे पौन उठारे हो कॉल बैक कॉल पर जानकारी प्रपर नहीं मिल रही है संतुष्ट नहीं है आपके बात से कि आप क्या कहना चाह रहे हो लाइक आप भाई हम इस बाली बात को कर रहे है कि हमारी वोच कहां पर है करेंगे कि हमारी नहीं स्मार्टफोन लौन चुई आप उसको यूज करें भाई कोई तालम इलाइज बात का धरती आसमान की बाते हो रही है नहीं यहां बे सो मेरे को थोड़ा हुआ रियल्मी की ऐसा रियल्मी ऐसा नहीं कर सकता ना रियल्मी पर थोड़ा सा ट्रस्ट था ऐ अपील एंड उसके बाद जो है देखा जागा जो होता है तो मैंने फ्लिपकार्ट को फोन लगाया दो पांच शे दिन पहले की बात है फ्लिपकार्ट को फोन लगा एंड उन्होंने का मैंने उसे कहा कि देखी हमारा रियल्मी वाच अभी जग नहीं आया और वह पांच मैं लूँगा एंड रियल्मी के उपर तो जाएगी जाएगी एंड मैं लड़ने वाला केस नहीं हो इसके उपर तो गवर्मेंट की तरफ से आती है वगिल वगिल जो भी लड़ते हैं और और करने में थोड़ा सा बहुत पैसा लग जाएगा आपको बट कोई नहीं अगर मेरी चारज़़ रुपए बाई में पांच मेने से प्वागल होंगा तो मैं पचासद रुपए लेने में नहीं चूकोंगा फिर बहुत लेने बिल्कुल भी मतलएना रियल में की कोई भी बच मतलो क्यूंकि अगर इसको एक बार कोई बी इसू हुई तो उनके पास यह पर प्लेज होगी चार से पांच मेहने लग जाएगी बहुत भार ही इसू होगा एंड भाई मैं उसको गाली दूँगा क्या नहीं दूँगा क्योंकि फिर वो मेरे पर चढ़ जाएगा कि भाई आप अपने मेरे को गाली दिया अपने यह आपने वह तो मैं सिधा लूँगा देरे लगा रहे हों डूँड के तो यही थी आज की वीडियो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक से और सब्सक्राइब करना और आर्लमी की बहुत से दूर रहना बाई